प्राचीन काल में सम्राट हर्षवर्धन के साम्राज्य की राजधानी रही कन्नौज हमेशा से ही सुर्खियों में रहती है और इस बार वजह भी है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और BJP के कद्दावर नेता इस बार चुनावी लड़ाई में हैं और इसलिए उत्तर प्रदेश की कन्नौज सीट हॉट सीट भी बन गई है। इसी मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और सांसद subrat pathak जी। सबसे पहले आपसे मेरा यही सवाल है, क्या akhilesh yadav के आने से लड़ाई कठिन हो गई है?
नहीं, अब देखो, अब, अब लड़ाई लोगों के लिए, जैसे आप जो बाहर से देखते हैं या जिनके लिए लगता है कि वो बहुत बड़ा चेहरा है ये सब, तो उनका मानना हो सकता है। लेकिन जो लोग ज़मीन पे आते हैं, ज़मीन देखते हैं, समझते हैं, तो समझ जाते हैं क्या कोई फ़र्क नहीं पड़ा और पिछली बार से samajwadi party और अधिक कमज़ोर हो गई है।
मुद्दे कौन-कौन से हैं जिसको लेकर आप जनता के बीच जा रहे हैं?
देखो, एक ही मुद्दा है, मोदी। हमारे लिए मोदी जिताओ और विपक्ष के लिए मोदी हराओ।
अगर पिछले दो चुनाव की बात करें तो कन्नौज में हार जीत का जो मार्जिन रहा है वो बहुत कम रहा है, 10 से 20 हजार का रहा है। इस बार का समीकरण क्या कहता है?
नहीं, देखो, अब पिछली बार जो था सपा बसपा का गठबंधन था। 2014 में samajwadi party की सरकार थी, अखिलेश मुख्यमंत्री थे, तो सत्ता का दुरुपयोग था। तो इन दो कारणों के कारण से तो दोनों बार पिछली बार वोटिंग परसेंटेज कम रहा, लेकिन इस बार ऐसी स्थिति नहीं है।
अगर कन्नौज की बात करें तो ऐसा कहा जाता है कि कन्नौज में जो इत्र लॉबी है और इसके अलावा जो ब्राह्मण लॉबी है वो बहुत मायने रखती है, तो क्या ये दोनों आपके साथ हैं?
नहीं, देखो, कुल मिलाकर आप ये मानकर चलिए कि मैं चूँकि कन्नौज का ही रहने वाला हूँ, इस पूरे ट्रेड से जुड़ा हुआ भी हूँ और इस ट्रेड का पहली, पहला मैं सांसद भी हूँ जिसने इसके संबंध में विषयों को आगे बढ़ाया है और इसकी बेहतरी के लिए काम किया है। तो मैं समझता हूँ कि चाहे इत्र की लावी हो या अन्य कन्नौजवासी हों, और चूँकि मैंने सदैव, मैंने कभी जात पात की राजनीति की नहीं है और मैंने सदैव हिंदुत्व के लिए और राष्ट्रवाद की ही राजनीति पर विश्वास किया है, तो मैं समझता हूँ कि जाति के बंधन मेरे नाम पर बंधने नहीं चाहिए।
कन्नौज की लड़ाई में बहुजन समाज पार्टी के भी कैंडिडेट हैं इमरान बिन जफर, उनके आ जाने से क्या आपको फायदा होगा? क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि अगर वोटों का बंटवारा होगा तो उसका सीधा फायदा BJP को।
अब देखो, चूँकि यहाँ पर क्या हुआ है कि एक चुनाव था जिसमें akhilesh yadav पहले बार लड़े थे, उपचुनाव था, उस समय पर बसपा ने अकबर अहमद डम्पी को यहाँ से टिकट दिया था, तो यहाँ का सारा मुस्लिम वोट डंपी के साथ चला गया था, बड़ी मुश्किल से अखिलेश जीत पाए थे और उस समय पर चूँकि भाजपा का कोई अस्तित्व नहीं था तो शायद वो कारण रहा हो कि हिंदूवादी वोट अखिलेश के साथ चला गया हो। लेकिन अभी यहाँ नगर पालिका का भी चुनाव हुआ तो नगर पालिका के चुनाव में kannauj में चूँकि मुस्लिम आबादी अधिक और बहुजन samajwadi party का वोट मिलकर और 50% से अधिक वोट हो जाता है, तो कुल मिलाकर यहाँ पर एक चेयरमैन भी मुस्लिम kannauj से जीत गया बहुजन samajwadi party से। तो हो सकता है कि वही समीकरण बहुजन samajwadi party की नज़र में आए आया हो और उस इस कारण से उसने यहाँ पर बसपा को एक मुस्लिम प्रत्याशी उतारा कि बसपा का वोट और मुस्लिम वोट मिल जाएगा तो यहाँ पर एक बड़ी ताकत बन सकती है। लेकिन मैं समझता हूँ कि बसपा के प्रत्याशी को मुस्लिम वोट नहीं करेगा, क्योंकि मुस्लिम वोट आतंकवादी समर्थक को करता है, अधिकतम मुस्लिम वोट। तो आतंकवादी समर्थक हो या तुष्टिकरण की राजनीति करने वाले हों, दंगाइयों के समर्थक हों, तो ये सारी खूबियाँ samajwadi party में हैं। तो मैं समझता हूँ कि इस तरीके से जो आतंकवादी सोच के अधिकतम लोग हैं वो अखिलेश के साथ रहेंगे, बसपा का चांस मुझे कम दिखता है।
क्योंकि देखा जाए तो kannauj में बसपा और सपा दोनों ने ही आखिरी समय में अपने उम्मीदवारों को बदल दिया। इससे आपकी चुनौती बढ़ी है या कम हुई है?
देखो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि हम अपने विचार के लिए काम करते हैं, वो अपने विचार के लिए काम करते हैं। हमारा विचार है राष्ट्रवादी, उनका विचार है सिर्फ स्वार्थवादी, परिवारवादी। तो वो अपने परिवार के भले के लिए सोचते हैं, हम अपने देश के भले के लिए सोचते हैं। तो लोग क्या सोचते हैं ये लोगों को तय करना है।
akhilesh yadav कहते हैं कि इस बार का जो चुनाव है वो संविधान बचाने का चुनाव है।
देखो, akhilesh yadav को सबसे पहले ये जवाब देना चाहिए कि संविधान के सबसे पहले चुनौती किसने दी संविधान को। यदि आप बाबा साहब की बात करते हो तो बाबा साहब ने जो संविधान दिया है देश का, तो उन्होंने प्रावधान दिया था कि गरीबों के आरक्षण दिया जाए और उस कारण से अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़े भाइयों को आरक्षण का लाभ मिला। उन्होंने साफ स्पष्ट कहा था कि धर्म के नाम पर आरक्षण का कोई प्रावधान हिंदुस्तान में नहीं होना चाहिए, क्योंकि धर्म के नाम पर देश का विभाजन हो चुका है, पाकिस्तान अलग गया है। तो उसके बावजूद भी कांग्रेस के द्वारा लगातार प्रयास किया गया कि धर्म के नाम पर आरक्षण, चाहे तेलंगाना में धर्म के नाम पर आरक्षण है, कांग्रेस की वहाँ सरकार है, अभी कर्नाटका में पिछड़े कोटे में और मुस्लिम को डालकर पिछड़ों के जो आरक्षण में भी एक बड़ी सेंधमारी की गई है धर्म के नाम पर। akhilesh yadav की भी पार्टी लगातार मुसलमानों के बीच में जा जा कर के हमारी सरकार बनेगी तो हम आपको आरक्षण दिलाएंगे, तो आरक्षण देंगे तो किसका पिछड़ा और एससी का कोटा कम होगा। ये तो एक विषय है। दूसरा साथ ही साथ सबसे बड़ा विषय जो है कि हिंदुस्तान में कई संप्रदाय हैं, हिंदू है, जैन है, बुद्ध बौद्ध है, सिख है, ईसाई है, पारसी है, मुस्लिम है। तो इसमें यदि मुस्लिम को छोड़ दो तो किसी का कोई पर्सनल लॉ बोर्ड नहीं है। क्या हिंदू का कोई पर्सनल लॉ बोर्ड नहीं, बौद्ध का कोई पर्सनल लॉ बोर्ड नहीं, जैन का कोई पर्सनल लॉ बोर्ड नहीं, सिख का कोई पर्सनल लॉ बोर्ड नहीं, तो फिर ये मुसलमानों के पर्सनल लॉ बोर्ड का क्या काम? तो भारत के संविधान को सबसे पहले किसने चुनौती दी? तो स्वाभाविक है मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड बनाकर इन्होंने चुनौती दी और कांग्रेस ने इसके समर्थन की बात भी कही है। अगर हमने यूसीसी की बात कही है कि मैंने समान नागरिक संहिता, भारत में जब सब बराबर हैं, सबकी एक समान है, तो उसके बाद में सबका ये अलग-अलग पर्सनल लॉ बोर्ड का क्या काम है? तो हम, हम, हमने एक यूसीसी लाने की बात की, इन्होंने तुरंत कि हम पर्सनल लॉ बोर्ड को जारी रखेंगे। तो कुल मिलाकर ये जो भारत के संविधान को कौन चुनौती दे रहा है? samajwadi party चुनौती दे रही है, कांग्रेस पार्टी चुनौती दे रही है, दोनों का आपस में गठबंधन है। या akhilesh yadav स्पष्ट करें कि इनकी सरकार बनेगी तो क्या मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को समाप्त करेंगे ये?
इससे पहले अगर विकास की भी बात करें तो लगातार BJP विकास की बात कर रही थी, लेकिन चुनाव जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है, राम मंदिर तो है ही। अब विपक्ष ये कह रहा है, खासतौर पर akhilesh yadav कह रहे हैं कि दरअसल BJP को अपने विकास पर भरोसा नहीं है, इसलिए वो राम मंदिर और हिंदू मुस्लिम कर रही है।
देखो, इसमें राम मंदिर हिंदू मुस्लिम वो जिसको बोल, बोल सकते हैं उनको बोलना कुछ भी है, क्योंकि उनको एक वोट चाहिए पर्टिकुलर तुष्टिकरण का, तो वो उसके लिए कुछ भी बोलेंगे। वो राम मंदिर का विरोध भी करेंगे, मुख्तार अंसारी के घर जाएंगे लेकिन राम मंदिर दर्शन को नहीं जाएंगे। तो ये अपना उनकी सोच है, हमें उससे लेना देना नहीं। चुनाव देश का है, हमने विकास की बात की, हमने विकास किया है। हमने जिस प्रकार से आज 26 करोड़ गरीबों को वो एक गरीबी की समस्या से निजात दिलाने का काम किया है। आज 4 करोड़ से अधिक पक्के मकान बनाकर लोगों को उनको दिए हैं जो शायद अपने जीवन में या उनकी 2-3 पीढ़ियों में शायद पक्के मकान कभी बन भी नहीं पाते। और लोगों को इलाज से लेकर उनके भोजन तक की चिंता दिल्ली की सरकार ने की है। और चाहे उज्ज्वला योजना के कनेक्शन हो, 10 करोड़ से अधिक दिए गए, शौचालय 10 करोड़ से अधिक बनाए गए, तो ये बहुत सारा ये काम विकास का ही काम है। अब आप बताइए कि हम विकास के काम कर रहे हैं, क्या आप देखिए रोडों का नेटवर्क देख लो, आज तक किसी सरकार में इस प्रकार का नेटवर्क ना बना है ना बन पाएगा। तो हर क्षेत्र में, चाहे मेक इन इंडिया के तहत बाहरी टेक्नोलॉजी लाकर हिंदुस्तान में इंडस्ट्रियों को बढ़ावा देना, यही मोबाइल फ़ोन बाहर से आते थे अब हिंदुस्तान में बनते, तो विकास के बहुत से काम हुए। सौ से अधिक वंदे भारत रेल, रेल उतर आई है, अगले 5 साल में रेलवे का पूरा सिस्टम ही बदल जाएगा, आप देखेंगे सब लोग। तो कुल मिलाकर, लेकिन विकास के साथ साथ आंतरिक सुरक्षा भी बहुत महत्वपूर्ण है। आप देखिए किस प्रकार से एक रात में 4 लाख से अधिक हिंदुओं को निर्वासित होकर जाना पड़ा। क्या उनके पास मकान नहीं थे, कोठियाँ नहीं थीं, क्या उनके पास में बागान नहीं थे सेव के, केसर के? सब कुछ था, लेकिन सब छीन लिया और भगा दिया गया। क्या इस प्रकार के विकास का क्या फ़ायदा कि जहाँ के ऊपर हमारी आने वाली पीढ़ियों को और इस प्रकार की स्थिति, आतंकवाद झेलना पड़े, उनको इस प्रकार के सिस्टम से गुजरना पड़े कि जहाँ उनका उत्पीड़न हो, हमारी बेटियाँ सुरक्षित ना हो, एक प्रकार का तनाव, एक प्रकार का हमेशा एक डर, भय, भ्रष्टाचार का बना रहे। तो ये एक बहुत बड़ा विषय होता है कि जो कि देश का चुनाव है, केवल विकास से ही काम नहीं चलेगा, आंतरिक सुरक्षा से भी काम चलेगा। और सुरक्षा के लिए अगर हम आतंकवाद पर प्रहार करते हैं और आतंकवाद से पर्टिकुलर लो, लोग ही जुड़े यदि नज़र आते हैं, तो अगर उसको आप यदि हिंदू मुस्लिम करते हो तो करते रहो, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
लंबे समय बाद वैक्सीन फिर से सामने आ गया है। डिंपल यादव कह रही है कि वैक्सीन की जो रिपोर्ट है वो जान जानबूझकर छुपाई गई है। आपको क्या लगता है, क्योंकि चुनाव है इसलिए?
देखो, ये चुनाव आए हैं, इससे बहुत सारे षड्यंत्र आएंगे। मैं आज से नहीं, मैं कम से कम पिछले मेरे छः महीने के आप अगर भाषण उठा के देखो तो मैं स्पष्ट कह रहा हूँ कि ऐसे ऐसे टूल्स आएंगे, ऐसे ऐसे षड्यंत्र गढ़े जाएंगे। और यही नहीं, हिंदुस्तान के बाहर भी, क्योंकि दुनिया में नरेंद्र मोदी के बढ़ते प्रभाव से और भारत की बढ़ती ताकत से आज दुनिया भारत को और देख रही है। और जो भारत के समर्थक हैं वो चाहते हैं भारत आगे आए, लेकिन बहुत से जो भारत के विरोधी हैं वो चाहते हैं भारत तबाह हो जाए। तो कुल मिलाकर नरेंद्र मोदी इस भारत की ताकत है और मोदी को हरा दो, भाजपा को हरा दो, तो निश्चित रूप से भारत अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाएगा और भारत टूट जाएगा, बिखर जाएगा। तो इससे बहुत से षड्यंत्र आएंगे, आएंगे, हम लोग इंतजार कर रहे हैं।
आप कह रहे हैं कि 400 पार, akhilesh yadav कह रहे हैं 400 हार, तो क्या आपको लगता है कि आप लोग 400 पार हो पाएंगे?
देखो, akhilesh yadav जी जब से अखिलेश जी अपने पिताजी के कारण से मुख्यमंत्री बन गए और वो जीत शायद मुलायम सिंह जी की जीत थी 2012 वाली, उसके बाद से akhilesh yadav जी कोई चुनाव जीते हैं क्या? 2014 akhilesh yadav हार गए, 2017 akhilesh yadav हार गए, और उसके बाद में 2019 में तो उनके पिताजी ने स्वयं मुलायम सिंह जी को आशीर्वाद दिया। और आशीर्वाद क्यों दिया? इसलिए दिया कि सभी लोग देख रहे थे कि संसद में किस प्रकार से वो मोदी जी को आशीर्वाद दे रहे थे, आप फिर बन के आइए, जबकि उस समय तक सपा बसपा का गठबंधन हो चुका था। उस समय तक akhilesh yadav पूरा षड्यंत्र रच रहे थे मोदी जी देश के प्रधानमंत्री ना बने, लेकिन मोदी जी के आशीर्वाद मुलायम सिंह जी ने क्यों दिया था? बाद में उन्होंने किसी को यह बात कही थी कि चूंकि इस देश में कांग्रेस ने सदैव पिछड़े नेताओं को अपमानित किया है, यदि देश का पहला चुनाव हो गया होता तो सरदार वल्लभ भाई पटेल देश के प्रधानमंत्री बन जाते, पूरा देश उनको चाहता था। लेकिन कांग्रेस ने षड्यंत्र करके नेहरू जी को देश का प्रधानमंत्री बनवा दिया। और उसके बाद में जो भी धोखे से भी यदि पिछड़े वर्ग के लोग जो प्रधानमंत्री बन गए, चाहे चौधरी चरण सिंह जी हों चाहे देवेगौड़ा जी हों, उनको छः महीने से अधिक कांग्रेस ने षड्यंत्र करके प्रधानमंत्री नहीं बनने दिया। तो कुल मिलाकर अब मोदी जी एक ऐसे पहले प्रधानमंत्री हैं जो पाँच साल देश के प्रधानमंत्री रह चुके हैं, अब की फिर से प्रधानमंत्री बने। और मैं चाहता हूं कि मोदी जी जो नेहरू जी का रिकॉर्ड तोड़ें, वो कम से कम तीन बार प्रधानमंत्री बने, ऐसा मुलायम सिंह जी ने कहा था। तो उनकी आस्था क्यों थी, वो कांग्रेस से क्यों व्यथित थे? कांग्रेस ने सदैव उनकी हत्या कराने तक की कोशिश की, कांग्रेस ने उनके ऊपर तमाम सारे षड्यंत्र उनके खिलाफ किए। तो ऐसा वो बताते हैं, उनकी जीवनी में भी लिखा हुआ है, उनके बारे में जो लोग लिखते हैं वो भी बताते हैं। तो वो कांग्रेस से बहुत नफरत करते थे, घृणा करते थे। लेकिन akhilesh yadav जी को चूँकि भाई उन्होंने तो सार्वजनिक रूप से अपने पिता का अपमान किया था, तो उनके बातों को वो कहाँ मानेंगे, लोहिया जी की बातों को कहाँ मानेंगे। बात करेंगे लोहिया की, जिन्होंने सदैव कांग्रेस का विरोध किया।
बात करेंगे मुलायम सिंह यादव की, जिन्होंने सदैव कांग्रेस का विरोध किया, लेकिन सत्ता के लालच में और तुष्टिकरण के वोट के लालच में कांग्रेस के साथ में समर्थन गठबंधन भी करेंगे।
samajwadi party ये कह रही है कि kannauj के जो इत्र कारोबारी हैं वो आपसे नाराज हैं, सच्चाई है क्या?
नहीं, अब देखो, अब अब कौन नाराज है कौन खुश है तो वही जान सकता है, तो हम तो नहीं।
हम्म।
अब हाँ, पर्टिकुलर कुछ लोग हो सकते हैं भाई, अब जैसे जो किसी न किसी बात को लेकर हमसे कोई विषय रहा होगा उनका जो भी, लेकिन किसी बहुत से लोगों को तो द्वेष भी होता है कि भाई स्वाभाविक है कि आज ये व्यक्ति यहाँ कैसे पहुँच गया, यहाँ पहुँचने का अधिकार तो मुलायम के बेटे का है, तो साधारण आदमी यहाँ पहुँच गया, तो कुछ लोगों को जलन भी होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब लेकिन उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, हमारे पास तो कोई रास्ता नहीं है। हम कुल मिलाकर हम अपने मुद्दों पर, अपने विचारों पर चुनाव लड़ते हैं। हाँ, देखो, kannauj का चुनाव आज मेरे और अखिलेश जी के बीच में है, हम दोनों लोग यहाँ से सांसद ही बनेंगे।
हम्म।
तो कुल मिलाकर अखिलेश ना तो यहाँ पर प्रधानमंत्री बन सकते हैं, ना akhilesh yadav यहाँ मुख्यमंत्री के लिए कोई ये चुनाव हो रहा है।
हम्म।
और सांसद रह के अखिलेश क्या kannauj के लिए कर सकते हैं? कुछ भी नहीं कर सकते। अगर कुछ किया हो सांसद रह के तो बताओ, पहले भी आप सांसद रहे, आप मुख्यमंत्री रहते आप अपने काम गिनाओगे, लेकिन सांसद रहते आप अपने काम कोई नहीं बताओगे। और अगर बताना है तो आप बताओ, आप आजमगढ़ में सांसद रहे, क्या आपने आजमगढ़ के लिए किया? आपकी पत्नी मैनपुरी से सांसद हैं डिम्पल यादव जी, क्या उन्होंने मैनपुरी के लिए सांसद रहते कर दिया? तो कुल मिलाकर दिल्ली में भाजपा की सरकार बनने जा रही है, उत्तर प्रदेश में भाजपा की सरकार है। akhilesh yadav यहाँ सांसद बनने नहीं आए हैं, यहाँ पर वो प्रतिशोध लेने आए हैं। तो यहाँ के ऊपर जानते हैं कि यहाँ से अगर चुनाव बाई चांस जैसे जीतना नहीं है, अगर जीत भी गए गलती से तो भी यहाँ इस्तीफा उनको देना है, क्योंकि वो तो नेता विपक्ष है। तो इसलिए वो प्रतिशोध लेने आए हैं। प्रतिशोध इसलिए ले आए लेने आए हैं कि उनको लगता है हमने उनकी पत्नी को हरा दिया। तो अखिलेश जी, आपकी गलतफहमी है, हमारी हैसियत ही नहीं है हम आपकी पत्नी को हरा देते, मेरी कहाँ औकात है। आपकी पत्नी को kannauj की जनता ने हराया है, तो आप क्या प्रतिशोध kannauj की जनता से लेने आए हैं? तो अखिलेश जी, kannauj की जनता से कैसे प्रतिशोध ले पाओगे? आप ले ही नहीं सकते, ये आपकी हैसियत नहीं है। तो कुल मिलाकर आपके कारनामे आज भी kannauj की जनता को याद हैं और एक नहीं अनेकों हैं। आप लोग जब ग्राउंड पे घूमेंगे तो आपको समझ में आएंगे, ये गुंडागर्दी, ना आदमी की ना भैंस सुरक्षित आदमी। ये इस प्रकार की स्थिति थी कि भैंस को अपनी खूंटी में बांध के सोता था कि पता नहीं कौन भैंस को रात में खोल के ले जाएगा। तो ये बने रात में भी लोग सुरक्षित नहीं, घरों में किस प्रकार से डकैतियाँ, कोई कोई गिरोह घूम रहा है कहीं, कोई गिरोह घूम रहा है, कोई छह मार गिरोह, कोई कच्छा गिरोह, कोई फलाना गिरोह, उसमें सब पर, पर, पता चलता था इनके ही लोग थे। बल्कि यहाँ तक कि, कि samajwadi party सरकार में जो पुलिस भी थी वो भी डकैती डालती थी कि नहीं, अनेकों उदाहरण हैं।
लोकतंत्र का तो लूट होता था, चाहे झींझक का चुनाव रहा हो, ब्लॉक प्रमुखी का akhilesh yadav मुख्यमंत्री थे, और उसके बाद ये kannauj में akhilesh yadav सांसद थे, खुद खड़े होकर ब्लॉक प्रमुख के चुनाव तिरवा में अजय वर्मा हमारे उस समय लड़ रहे थे, उनका चुनाव लुटवा रहे थे, और बिधूना में चुनाव लुटवा रहे थे, खुद गोली चलवा रहे थे। तो इस प्रकार के लोग जो अपनी पत्नी को ज़बरदस्ती लाठी डंडों बंदूकों के दम पर निर्विरोध सांसद चुनवा देते हों, ये संविधान बचाने की बात करेंगे? ये लोग इस प्रकार की बात करेंगे? तो कुल मिलाकर जनता देखती है, आप kannauj में आए हो, आपको kannauj इसे विदा करेगा कि जीवन भर के लिए यहाँ से गुंडा राज, आतंकवाद, भ्रष्टाचार, बेईमानी, लूट, इस प्रकार की सोच भी है वो भी सदा सदा के लिए दफन हो जाएगी।
आप अपनी जीत को लेकर कितने आश्वस्त हैं?
नहीं देखो, ये जीत फिर वही बात है, kannauj की जीत है और kannauj पिछली बार भी जीता था, kannauj इस बार भी जीतेगा।
धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए। हालांकि नतीजे तय करेंगे कि आखिरकार kannauj की जनता क्या सोच रही है।